खबर है झारखंड के शिक्षा मंत्री श्री जगन्नाथ महतो ने कहा, पारा शिक्षकों की अस्थायीकरण और वेतनमान की मांग पूरी होगी। दोस्तों, झारखंड के शिक्षा मंत्री श्री जगन्नाथ महतो ने कहा है कि पारा शिक्षकों के अस्थायीकरण और वेतनमान की मांग पूरी होगी। उन्होंने बिहार में शिक्षक नियुक्ति में केवल बिहारी लोगों की ही नियुक्ति होने की बात पर कहा कि अगर बिहार में सिर्फ बिहारी लोगों की नियुक्ति हो सकती है शिक्षक के रूप में, तो झारखंड में केवल झारखंडी लोगों की ही नियुक्ति होगी। खबर है सिमडेगा विधानसभा क्षेत्र से झारखंड पार्टी के प्रत्याशी रहे पूर्व एडीजी रेजी, रेजी डुंगडुंग ने पार्टी की सदस्यता से दिया इस्तीफा। दोस्तों 2019 विधानसभा चुनाव में सिमडेगा विधानसभा क्षेत्र से झारखंड पार्टी के प्रत्याशी रहे पूर्व एडीजी रेजी डुंगडुंग ने पार्टी की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफे में उन्होंने कहा है कि वह अपने सिद्धांत और स्वार्थ के बीच सामंजस्य स्थापित नहीं कर पाए, इसलिए व्यक्तिगत कारणों से इस्तीफा दे रहे हैं। रेजी डुंगडुंग ने 2019 में नवंबर महीने में झारखंड पार्टी की सदस्यता ग्रहण की थी। पूर्व एडीजी ने एनोस एका की पार्टी झारखंड पार्टी की सदस्यता ली थी। पूर्व एडीजी ने पत्र जारी कर कहा है कि हाल फिलहाल जब मुझे अपने विधानसभा क्षेत्र में रहना चाहिए था, लोगों की सेवा करनी चाहिए थी, लेकिन कोरोना के कारण नहीं रह पाया। पूर्व एडीजी ने कहा कि मैं इस्तीफा पूर्णतः व्यक्तिगत कारण से दे रहा हूँ। टाना भगतों ने टोरी में रेल ट्रैक किया जाम, सत्तर से अधिक मालगाड़ियां फंसी। दोस्तों खबर है झारखंड के लातेहार जिले के चंदवा प्रखंड के टोरी जंक्शन रेलवे स्टेशन पर महात्मा गांधी के अनुयायी अनुयायी आदिवासी टाना भगतों ने भूमि कानूनों में अपने हितों के अनुसार बदलाव की मांग के लिए अनिश्चितकालीन आर्थिक नाकेबंदी कर रेल मार्ग को जाम कर दिया है। रेलवे अधिकारी का कहना है कि इस कारण सुबह से ही जहां रांची जा रही राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन डाल्टन डाल्टनगंज रेलवे स्टेशन पर रुकी हुई है, वहीं नई दिल्ली से रांची और हावड़ा के रेल मार्ग पर चलने वाली सत्तर से अधिक मालगाड़ियां भी बुधवार शाम से बाधित हो गई हैं। इनमें दिल्ली समेत देश के अन्य हिस्सों में बिजली संयंत्रों के लिए जाने वाले कोयले के रेक्स भी शामिल हैं। खबर है बाराचट्टी विधायक समता देवी को लालू से मिलना पड़ा महंगा। दोस्तों बुधवार को लालू से मिलने पहुंची रांची आई बिहार के बाराचट्टी की विधायक समता देवी को रांची जिला प्रशासन ने क्वारंटाइन कर दिया है। विधायक के साथ उनके दो बॉडीगार्ड और एक महिला सहायक को भी क्वारंटाइन किया गया है। लालू के बंगले के बाहर दंडाधिकारी तैनात किए जाने और सख्ती का निर्देश दिए जाने के बाद से ही वहां आवाजाही कम हो गई है। विधायक समता देवी ने झारखंड आने से पूर्व परमिशन नहीं लिया था, इसी कारण यह कार्रवाई की गई है। विधायक से पूछताछ करने के बाद क्वारंटाइन में रहने का निर्देश दिया गया।
खबर है मोरेटोरियम मामले की सुनवाई 10 सितंबर तक टली, किश्त भुगतान न होने पर अकाउंट एनपीए घोषित नहीं होंगे। दोस्तों, लोन मोरेटोरियम पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा, फिलहाल किश्त भुगतान न होने के आधार पर किसी भी अकाउंट को एनपीए घोषित न किए जाएं। हरीश साल्वे ने कहा कि जो लोग पहले ही 2019 में डिफॉल्टर हो चुके हैं उनको अलग योजना के तहत राहत दी जाएगी, लेकिन कोरोना से संबंधित स्कीम के तहत राहत नहीं दी जाएगी। ऐसे लोग सामान्य योजना के तहत राहत की मांग कर सकते हैं जो कोरोना को भी ध्यान में रखकर हों। मामले की अगली सुनवाई 10 सितंबर तक के लिए टल गई है। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि हम मानते हैं कि जितने लोगों ने भी समस्या रखी वह सही है। हर सेक्टर की स्थिति पर विचार जरूरी है, लेकिन बैंकिंग सेक्टर का भी ध्यान रखना होगा। एसजी तुषार मेहता ने बताया कि बैंकिंग अर्थव्यवस्था की रीढ़ होती है। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि जब मोरेटोरियम योजना लाई गई तो मकसद यह था कि व्यापारी उपलब्ध पूंजी का जरूरी इस्तेमाल कर सकें, उन पर बैंक की किश्त का बोझ न हो। खबर है हवाई यात्रियों के लिए बड़ी खुशखबरी, सरकार के इस फैसले से अब आसानी से मिलेगी फ्लाइट। दोस्तों, आप फ्लाइट बुक करने की सोच रहे हैं लेकिन आपको मिल नहीं रही। जी हाँ, मिल भी रही है तो किराया बहुत ज़्यादा, तो फिक्र न करें, अब फ्लाइट की किल्लत दूर हो गई है। एविएशन मंत्रालय ने एयरलाइंस को कहा है कि वो अपने घरेलू उड़ानों की क्षमता का 60 परसेंट इस्तेमाल कर सकती हैं। कोरोना संकट को देखते हुए एयरलाइंस को अब तक अपनी पूरी क्षमता का सिर्फ 45 परसेंट उड़ानों की ही मंजूरी थी। अनलॉक फोर के तहत लिए गए एविएशन मंत्रालय की इस फैसले से एक और एयरलाइंस खुश होंगी क्योंकि उन्हें नए हवाई यात्री मिलेंगे, जिससे उनका बिजनेस बढ़ेगा। वहीं दूसरी ओर इस फैसले से मुसाफिरों को भी बेहद फायदा होने वाला है क्योंकि उन्हें उड़ानों के ज़्यादा विकल्प मिलेंगे। हो सकता है किराया भी थोड़ा कम हो जाए। त्योहारों का सीजन शुरू होने वाला है। दिवाली और दशहरा में मुसाफिर ज़्यादा सफ़र करते हैं, इससे एयरलाइंस को अपनी कमाई बढ़ने की उम्मीद भी है। एविएशन मंत्रालय ने यह फैसला मौजूदा हालात और घरेलू हवाई यात्रियों की बढ़ती संख्या को देखते हुए लिया है। मई में हवाई यात्रियों की संख्या एक दिन में सिर्फ चालीस हज़ार थी, जो अब बढ़कर एक लाख के पार चली गई है, जिसकी वजह से रोजाना उड़ानों की संख्या भी मई में 500 से बढ़कर अब 1100 के करीब हो चुकी है। खबर है वाहन चलाने वालों के लिए सरकार ने किया बड़ा ऐलान, नए साल पर लागू होगा ये नियम। दोस्तों, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने देश भर के राष्ट्रीय राजमार्गों पर 1 दिसंबर 2019 से सभी प्राइवेट और पब्लिक वाहनों, फोर व्हीलर और उससे अधिक के लिए फास्टैग जी हाँ, फास्टैग बना दिया था। अब परिवहन मंत्रालय ने दिसंबर 2017 से पहले बेचे गए पुराने वाहनों में फास्टैग को अनिवार्य करने के लिए मसौदा अधिसूचना जारी की है, जो जनवरी 2021 से प्रभावी होगा। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय की नई गाइडलाइन के मुताबिक अगले साल जनवरी से उन गाड़ियों में भी फास्टैग लगाना अनिवार्य होगा जिनका रजिस्ट्रेशन 1 दिसंबर 2017 से पहले हुआ है। इसके अलावा मंत्रालय ने अप्रैल 2021 से थर्ड पार्टी इंश्योरेंस को प्रभावी बनाने के लिए फास्टैग को अनिवार्य बनाने का भी प्रस्ताव दिया है। इस संबंध में सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। एक बयान में मंत्रालय ने कहा, केंद्रीय मोटर वाहन नियम उन्नीस सौ नवासी के अनुसार 2017 से फास्टैग को नए चार पहिया वाहनों के सभी पंजीकरण के लिए अनिवार्य कर दिया गया है और वाहन निर्माता या उनके डीलरों द्वारा आपूर्ति की जानी है। खबर है, इन पांच राज्यों के 90 शहरों में तेज हवाओं के साथ बारिश की संभावना। दोस्तों, देश भर में मानसून की धमाकेदार बारिश का दौर जारी है। इस बार मानसून का असर देश देर से देखने को मिला, लेकिन अब कई जिलों में औसत बारिश की भरपाई हो चुकी है। भारतीय मौसम विभाग आईएमडी का कहना है कि उत्तर और मध्य भारत में अभी और बारिश जारी रहेगी। स्काईमेट वेदर के जानकारों का अनुमान है कि अगले 12 से 18 घंटों के दौरान देश के करीब 90 शहरों में तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है। यह बारिश जिन राज्यों में होगी उनमें मुख्य रूप से राजस्थान और दिल्ली एनसीआर हैं। अकेले राजस्थान के इकतीस शहरों में बारिश की संभावना है। पश्चिमी राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पूर्वोत्तर भारत, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और तमिलनाडु में हल्की बारिश के साथ एक दो स्थानों पर मध्यम बौछारें गिर सकती हैं। खबर है, इनकम टैक्स नहीं भरा तो ऐसे पकड़े जाएंगे। जी हां, सरकार ने की बड़ी तैयारी। दोस्तों, टैक्स चोरी करने वाले सावधान हो जाएं। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने ब्लैक मनी पर लगाम कसने और जो लोग टैक्स नहीं भरते हैं उन्हें पकड़ने के लिए बैंकों को कुछ विशेष अधिकार दिए हैं। बैंक अब पैन कार्ड की मदद से देख सकेंगे कि किस कंपनी ने कितना आयकर रिटर्न भरा है। केंद्रीय प्रत्यक्ष बोर्ड यानी सीबीडीटी ने आईटीआर फाइलिंग कंपाइलेंस कंपाइलेंस चेक के नाम से नई व्यवस्था शुरू की है। इसकी मदद से शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक पैन के आधार पर एक मुश्त आईटी रिटर्न फाइलिंग का स्टेटस चेक कर सकेंगे। मालूम हो कि सीबीडीटी के मुताबिक इसकी मदद से इनकम टैक्स नहीं भरने वालों का स्टेटस आसानी से ट्रैक किया जा सकेगा। आपको बता दें कि सीबीडीटी के अधिकारियों ने बताया कि कई बार देखा गया है कि कुछ लोग बड़े पैमाने पर लेन देन करते हैं, लेकिन कभी इनकम टैक्स फाइल नहीं करते। इस नई व्यवस्था की मदद से ऐसे लोगों को इनकम टैक्स भरने के लिए प्रेरित किया जाएगा। इसके साथ ही काला धन पर भी लगाम लगेगी। आपको बता दें कि वित्तीय कानून 2020 के तहत इनकम टैक्स दाखिल नहीं करने वालों के 20 लाख रुपए से अधिक निकलने पर टीडीएस का प्रावधान है। इसमें एक करोड़ से अधिक निकासी पर पाँच परसेंट अधिक दर से टीडीएस लगाने का प्रावधान है।
खबर है, बचत से जुटाए पैसों से अब तक 103 करोड़ रुपए दान कर चुके हैं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी। दोस्तों, देश हित में सारे काम करने वाले pm modi लोगों की मदद करने से कभी पीछे नहीं हटते हैं। हाल ही में ऐसी खबरें आई हैं कि pm modi ने अब तक 103 करोड़ रुपए का दान किया है। सार्वजनिक कामों से लेकर गंगा सफाई तक और तो और कोरोना की लड़ाई तक pm modi लगभग 103 करोड़ रुपए दान कर चुके हैं। खबरों की माने तो pm modi ने दान की गई रकम अपनी बचत और उपहारों की नीलामी करके इकट्ठा की है। आपको बता दें कि pm modi की तरफ से कोरोना से लड़ने के लिए बनाए गए पीएम केयर्स फंड के लिए modi ने दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये दान किए थे। सूत्रों की माने तो pm modi ने दो हज़ार उन्नीस में अपनी सेविंग्स से कुंभ मेले में काम करने वाले सफाई कर्मियों के लिए 21 लाख रुपए बने फंड में दान किए थे। इसी के साथ ही सियोल शांति पुरस्कार में जब 1.3 करोड़ मिले तो modi ने वो भी दान करने में समय नहीं लगाया और modi ने उन्हें भी नमामि गंगे कार्यक्रम के लिए दान कर दिया। खबरों की माने तो pm modi को पिछले साल जो भी मोमेंटोज बतौर प्रधानमंत्री मिले हैं उन्हें भी उन्होंने नीलाम कर दिया और उससे जुटाए तीन दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए भी नमामि गंगे फंड में दान कर दिए। खबर 118 चीनी ऐप्स के भारत में बैन से अलीबाबा, शॉमी, टेंसेंट और बाइदू पर सबसे ज़्यादा असर। दोस्तों, भारत ने बुधवार को 118 ऐप पर और प्रतिबंध लगाया, जिनमें ज़्यादातर का मालिकाना हक चीन का है या उनकी कंपनियों की 50% से ज़्यादा हिस्सेदारी है। इसे चीन की दिग्गज डिजिटल कंपनियों पर बड़ी चोट माना जा रहा है। प्रतिबंधित ऐप में चीन की दिग्गज digital company Xiaomi, Tencent, Alibaba और बाइदू पर सबसे ज़्यादा असर पड़ेगा। गृह मंत्रालय के अधीन भारतीय साइबर अपराध संयोजन केंद्र भी ऐसे ऐप पर नज़र रखे हुए था और उसने भी इन पर रोक की सिफारिश की थी। चीन की कंपनी टेंसेंट का पबजी गेमिंग ऐप में भारी निवेश है। उसका ऐप टेंसेंट वॉचलिस्ट, टेंसेंट वेयुन भी सूची में है। Ludo world ludo super star Tencent का ही लोकप्रिय ऐप है। टेंसेंट समर्थित कंपनी क्वाई का ऐप फोटो और video editor app MB master भी नहीं चलेगा। आपको बता दें कि बाइदू चीन का गूगल माना जाता है, जिससे जुड़े ऐप बाइदू, बाइदू एक्सप्रेस हैं। वीचैट के app WeChat work, WeChat, WeChat reading शामिल है। अलीबाबा के फाइनेंस और messaging app Alipay, AliChat, mobile Taobao शामिल। टिकटॉक का वीवीपीएन ऐप भी सूची में है।